आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास भी है कोई एम आई या फिर रेडमी का फ़ोन और अगर आप अपने फ़ोन में फ्लैश लाइट नोटिफिकेशन को बंद करना चाहते हैं, यानी कि जब भी कोई कॉल आता है तो आपके फ़ोन की फ्लैश लाइट जलने लगती है, तो आप ये सेटिंग्स कैसे बंद कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो यहाँ पर आप उसके लिए सबसे पहले अपने फ़ोन में डायलर को ओपन कर लीजिए, यानी कि जिससे भी आप कॉल डायल करते हैं तो आपको इस तरह से मिल जाएगा अपने फ़ोन में फ़ोन के नाम से, और यहाँ पर एक कॉल का आइकन बना होगा। तो यहाँ पर आप इस पर टच करके ओपन कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको देखना है राइट साइड में ऊपर की तरफ आपके फ़ोन में तीन डॉट होंगे। अगर तीन डॉट नहीं है तो नीचे की तरफ आपको मिलेंगी तीन लाइन। तो यहाँ पर आप देख लीजिए आपके फ़ोन में तीन डॉट है या फिर तीन लाइन है, इस पर आप टच करिए। टच करने के बाद एक ऑप्शन आएगा सेटिंग्स का, तो यहाँ पर आपको सेटिंग्स वाला जो ऑप्शन है इस पर टच कर देना है। टच करने के बाद यहाँ पर आपके सामने नीचे की तरफ एक ऑप्शन आएगा इनकमिंग कॉल सेटिंग्स। यहाँ पर आपको ये जो ऑप्शन है इनकमिंग कॉल सेटिंग्स का, इस पर टच करना है। आप यहाँ पर टच करेंगे तो आपके फ़ोन की इनकमिंग कॉल सेटिंग्स ओपन हो जाएंगी। आपको थोड़ा नीचे आना है और एक ऑप्शन आपको मिलेगा फ्लैश when ringing. यहाँ पर लिखा हुआ है use flash to notify about incoming calls. तो यहाँ पर आपका ये ऑप्शन चालू होगा, तो इस पर आप टच करिए और इसे इस तरह से बंद कर दीजिए। बंद करने के बाद यहाँ पर अगर कोई कॉल आएगा आपके फ़ोन में तो यहाँ पर आपकी फ्लैश लाइट नहीं जलेगी। तो इस तरह से आप ये सेटिंग्स कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।